ये बनाना मफीन्स बनाटे टाइम हमने मैदा, कंडेंस मिल्क, बटर, दही या फिर अंडे का इस्तिमाल बिल्कुल भी नहीं किया है आप यहाँ पे ये बनाना चॉकलेट चिप्स मफीन्स का टेक्शर देख सकते हैं देखिए कितना सॉफ्ट और स्पॉंजी ये मफीन्स बन गया है और कलर भी कितना बढ़िया आ गया है देखिए ये मफीन्स को अंदर से भी कितना बढ़िया जालेदा टेक्शर आ गया है इसलिए बनाने के लिए आसान लेकिन खाने के लिए बहुत ही बढ़िया ऐसे ही बनाना मफीन्स आप जरू ट्राइ करके देखिए और अगर आपने अश्विनिस किचन को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हाँ बेल आइकोन को प्रेस करना मद बुलिए आप अश्विनिस किचन को फेस्बुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पे भी फॉलू कर सकते हैं यहाँ पे दो पके हुए केले मैंने लिये हैं, इनको हम ये फोर्क का इस्तिमाल करके मैश करके लेते हैं ये देखिए हमने इन केलों को अच्चे से मैश करके लिया है, अब इसमें ये हाफ कप शक्कर हम डाल देते हैं अब इसमें जाएगा ये तीम चमच ओईल, यहाँ पे ये मैंने सनफ्लोर ओईल लिया है, यहाँ पे ये वन फोर्थ स्पून डाल चिनी पावडर डाल देते हैं अब इन सभी चीजों को अच्चे से मिक्स करके लेते हैं इन सभी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स करके लिया है यहाँ पे एक कप, वीट फ्लोर याने गेहू का आटा मेंने लिया है वो भी हम इसमें डाल देते हैं मिक्स करके लेते हैं यह मिक्चर में हमने यह गेहू का आटा अच्छे से मिक्स करके लिया है यह दो चमच दूद हम इसमें डाल देते हैं आप आपके बैटर के आवशकता के नुसार एकाच स्पून और दूद इसमें डाल सकते हैं मिक्स करके लेते हैं ये बैटर में हमने ये दूत को अच्छे से मिक्स करके लिया है ये वन फोर्थ स्पून बेकिंग सोड़ा और एक स्पून बेकिंग पाउडर हम इसमें डाल देते हैं अब वापस ये बैटर को हम अच्छे से मिक्स करके लेते हैं अब ये 1 फूर्थ कप चोको चिप्स हम ये बैटर में डाल देते हैं अब स्पून को धीरे से चलाते होएं इन चोको चिप्स को हम ये बैटर में अच्छे से मिक्स करके लेते हैं ये दिखी ए हमारा बनाना मफीन्स का बैटर रेड़ी है यहाँ पे मेरे पास यह मफीन्स के मोल्ड है अब यह सिलिकॉन के मोल्ड को हम यह ओईल लगा के लिए है इन सभी मोल्ड को हमने ओईल लगा के लिया है अब इन सभी मोल्ड में हमने जो मफीन्स का बैटर बना के लिया है वो हम डाल देते हैं और इन मॉल्स में ये बैटर डालने के लिए हो सके तो ये आईस क्रिम का स्कूप ही इस्तिमाल करना है इससे ये बैटर को हम अच्छे से लिफ भी कर पाते हैं और इन मॉल्स में अच्छे से डाल भी सकते हैं और ये scoop इस्तिमाल करने का और एक फाइदा ये है कि इससे एक जैसा batter हम इन सभी molds में डाल सकते हैं और इसी वज़े से ये muffins भी एक जैसे shape के बन जाते हैं ये देखिए एक एक करके इन सभी molds में हमने ये muffin का batter डाल दिया है अब ये muffins team को हम थोड़ा सा tap करके लेते हैं ये मेरे पास बचे होए चोको chips हैं उनको भी ये muffins के batter के उपर डाल देते हैं सब muffins के batter के उपर हमने ये चोको chips डाल दिये हैं और उसी के साथ हमारे ये banana chocolate chips muffins बेक होने के लिए रेडी है ये ओहन को हमने 180 degree Celsius पे पहले ही preheat करके लिया है अब इन molds को हम बेक होने के लिए ओहन में रख देते हैं अब ये ओहन को 180 degree Celsius पे 30 minutes के लिए set कर दिया है 30 minutes हो गए हैं अब हम देखते हैं देखिए कितने बढ़िया ये muffins बेक हो गए हैं हम उनको बाहर निकालते हैं ये देखिए गर्मा गरम फ्रेश बनाना मफीन्स रेडी है अब इन muffins को हम एक 10 minutes के लिए थंडा होने देते हैं 10 minutes हो गए हैं और हमारे ये बनाना चॉकलेट चिप्स मफीन्स खाने के लिए रेडी है और सबसे इंपोर्टन बात ये है कि ये muffins बनाते टाइम हमने मैदा, condensed milk, butter, दही या फिर अंडे का इस्तिमाल बिल्कुल भी नहीं किया है आप यहाँ पर ये बनाना चॉकलेट चिप्स मफीन्स का texture देख सकते हैं देखिए कितना soft और spongy ये muffins बन गया है और color भी कितना बढ़िया आ गया है देखिए ये muffins को अंदर से भी कितना बढ़िया जालिदा texture आ गया है इसलिए बनाने के लिए आसान लेकिन खाने के लिए बहुत ही बढ़िया ऐसे ही बनाना muffins आप जरो ट्राइ करके देखिए